नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Tech DIY पे। और आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे एक ऐसा कॉन्सेप्ट या एक ऐसा टॉपिक। हाँ, सबसे पहले 300 सब्सक्रिप्शंस के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आशा है आप आगे भी हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे। और आज का जो टॉपिक है वो एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो बहुत ही एनोइंग है, मतलब बहुत थका देने वाला है और उसको हम अवॉइड भी नहीं कर सकते। आप गेस कर सकते हैं वो क्या है? आ, ओके, चलिए मैं बताता हूँ। डोमेन ऑब्जेक्ट को ट्रांसफॉर्म करना डेस्टिनेशन या सोर्स ऑब्जेक्ट में। बेसिकली अगर आपने माइक्रो सर्विसेज में काम किया होगा या किसी भी प्रोजेक्ट में काम किया होगा तो जब एक लेयर से दूसरी लेयर के जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनको हमको ट्रांसफॉर्म करना होता है तो वो हम कैसे कर सकते हैं, आज हम वही डिस्कस करने वाले हैं। तो हमारी कोशिश रहेगी कि इसको एनोइंग से प्लीजेंट बनाया जाए, या इस हो इस सेशन के अंत में आप लोग आ, सीख पाएँ वो टेक्निक्स जिससे इस काम को आप काफ़ी जल्दी और काफ़ी एफिशिएंटली पूरा कर पाएँ। हाँ, शॉर्टकट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। लाइक शेयर भी, हमें लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें, सब्सक्राइब करें और आशा है आप हमारे साथ बने रहेंगे। तो ये है आज का सेशन। और हाँ, इस बार हर बार की तरह इस बार भी हमने पूरे वीडियो को चैप्टर्स में डिवाइड किया हुआ है। सबसे पहले इंट्रोडक्शन चैप्टर होगा, उसके बाद अप्रोच वन होगी जो कि column editing है, फिर अप्रोच टू है जो Mapstruct लाइब्रेरी लाइब्रेरी के बारे में बात करेंगे, फिर उसके बाद एरर एंड रेजोल्यूशंस है और अंत में lombok सपोर्ट फॉर Mapstruct है। तो इसी के साथ चलते हैं हमारे प्रथम अध्याय की तरफ या प्रथम चैप्टर की तरफ। तो प्रथम चैप्टर है approach one, simple column editing. जी हाँ दोस्तों, हमारे जितने भी आईडीज़ हैं, चाहे वो आइडिया हो, चाहे एक्लिप्स हो या फिर notepad plus plus, edit plus plus, इन सब में एक हिडन फीचर होता है जो most of the people use नहीं करते। यह है column editing. Column editing ऐसा फीचर है जिसमें हम एक साथ कई कॉलम्स में कॉलम्स में एडिटिंग कर सकते हैं। और आइडिया में इसके लिए शॉर्टकट है, आइडिया में इसके लिए शॉर्टकट है शिफ्ट कमांड एट। और आइडिया, ये आइडिया मैक के लिए है, आइडिया विंडोज़ के लिए ये कमांड है शिफ्ट ऑल्ट इंसर्ट। तो जब आप ये करते हैं तो टॉगल हो जाता है और ये column editing मोड में चला जाता है हमारा। और आज के सेशन के लिए हम कार मॉडल ले रहे हैं, मतलब हमारे पास एक सोर्स रहेगा जो कि कार DTO रहेगा और डेस्टिनेशन रहेगा कार डॉम।
अगर आप क्योंकि मुझे पता है कि ज़्यादातर लोग आप लोग जो हैं वो वेल वर्स्ड हैं इन इन चीज़ों से तो आपको पता होगा कि डॉम क्या होता है DTO क्या होता है बट जो नए हैं उनके लिए बता दूँ जो डॉम जो होता है बेसिकली डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल कहलाता है और ये एक सिंपल पोजो क्लास होती है जो रिप्रेजेंट करती है यूआई से जो हमारा डेटा आ रहा है उसको, ठीक है। और DTO जो होता है डेटा ट्रांसफ़र ऑब्जेक्ट, ये हमारा DTO लेयर जैसा कि इसका नाम भी है, परसिस्टेंट एंटिटीज़ जो होती है उनमें डेटा को इसके थ्रू पास किया जाता है, DTOs के थ्रू पास किया जाता है, ठीक है। तो अभी तक आपने देखा होगा ज़्यादातर केसेस में या पुराने प्रोजेक्ट्स में भी आपने देखा होगा तो हमको कन्वर्टर्स लिखने पड़ते थे और ट्रांसफॉर्मेशंस लिखनी पड़ती थी, हैंड हमें कॉन्फ़िगरेशन क्लासेस लिखनी पड़ती थी जो सिर्फ एक लेयर से एक लेयर की मॉडल से दूसरे लेयर की मॉडल में ट्रांसफॉर्म करते थे। और अभी हम जैसे कर रहे हैं code तो आ, हम एक नई क्लास जनरेट करें। नई क्लास जनरेट करने का शॉर्टकट आप नीचे टिकर में देख पा रहे हैं। जनरेट न्यू का एप्पल में शॉर्टकट होता है कमांड एंड एन और विंडोज़ में होता है ऑल्ट इंसर्ट। तो आप जैसे ही आप प्रोजेक्ट व्यू में जाके ऑल्ट इंसर्ट प्रेस करेंगे तो आपको न्यू वाला पॉपअप खुल जाएगा। वहाँ पे आप क्लास या पैकेज या जो भी आपको सेलेक्ट करना है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। वो सेलेक्ट करके और अब हम आगे लिख सकते हैं। तो अभी हम ले रहे हैं कार इन्वेंट्री का यूज़ केस ले रहे हैं, जिसमें हमारे पास कार ऑब्जेक्ट है जिसको हमको कार डॉम को कार DTO में कन्वर्ट करना है। और सिंपल चार पांच एट्रीब्यूट्स हम ले रहे हैं यहाँ पे, मोस्ट बेसिक जैसे कि कार ब्रांड, कार टाइप और कार प्राइस या इस तरह के चार पांच एट्रीब्यूट्स हम लोग लेंगे और column editing के थ्रू हम इनको एक साथ आपको सेट करना बताएंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं टिकर में दिख रहा है शॉर्टकट्स। हमने इस बार शॉर्टकट्स टिकर में भी दिए हैं और आप आराम से डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाके भी देख सकते हैं। और हाँ, ये जो शॉर्टकट है ये है कंट्रोल शिफ्ट ई विंडोज़ में और कमांड शिफ्ट ई मैक में, जिससे कि आप जो हमारा करंट एडिटिंग पॉइंट्स हैं अपने एक्लिप्स में, ये आइडिया में, वो सारे एडिटिंग पॉइंट्स वो यहाँ पे दिखा देता है जब हम कंट्रोल शिफ्ट ई करते हैं, ठीक है। तो वो यहाँ पे दिखा रहा है और अभी हमने कार ऑब्जेक्ट बनाया है। और हाँ, ऑल्ट सेवन करेंगे हम, ऑल्ट सेवन या कमांड सेवन जब करते हैं तो वो पूरे क्लास का स्ट्रक्चर अपना प्रोजेक्ट व्यू के जहाँ प्रोजेक्ट व्यू खुलता है वहीं पे हमारा स्ट्रक्चर, क्लास स्ट्रक्चर व्यू भी खुलता है, तो वहाँ पे हम इजीली जाके ये कर सकते हैं। और अभी जैसे हम हमने टॉगल किया है कमांड एडिटिंग व्यू में और यहाँ पे कमांड एडिटिंग में टॉगल किया है और अभी हमने कंट्रोल शिफ्ट यू प्रेस किया था जिससे हम जिससे हम जो भी हम टाइप कर रहे हैं उसका केस हम चेंज कर सकते हैं। तो अभी हमने गेट लिखा, गेट लिखने के बाद ऑल्ट सेवन लेके हमने सारी जो प्रॉपर्टीज़ थी क्लास की वो यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दी और इसके बाद हमने एक साथ सारे जो फर्स्ट लेटर्स थे सारी प्रॉपर्टीज़ को उनको जाके हमने कंट्रोल शिफ्ट यू किया तो वो सारे ऑल कैप मतलब वो सारे इनिशियल कैप्स हो गए, कैपिटल हो गए और एंड में हमने क्लोजिंग ब्रैकेट्स ऐड और ब्रैकेट्स ऐड कर लिया। तो यही काम जब हम एक एक लाइन करके करते तो हमें बहुत टाइम लगता और ये बहुत कम्बरसम टास्क है या मतलब आ, ऐसा काम है जो करने से सब लोग कतराते हैं या <laughs> सब जी चुराते हैं, उस तरह का काम है। बट करना ज़रूरी हो कि इसके किए बिना हम लोग पूरा नहीं हो सकता हमारा काम, तो उस तरह का है ये काम। और देखा आपने किस तरह से column editing के थ्रू काफ़ी इजीली एक ही साथ हम कई सारे कॉलम्स को एडिट कर पा रहे हैं और ये काम इजीली कर पा रहे हैं। हाँ, एक टिप मैं यहाँ देना चाहूँगा, अगर आप इसको notepad प्लस प्लस में करते हैं तो उसके लिए शॉर्टकट है ऑल्टर। अगर आपका विंडोज़ है तो ऑल्टर प्लस आपका जो लेफ़्ट माउस क्लिक है उसको हमको ड्रैग करना रहता है, जित जहाँ तक जिस पॉइंट तक आप ले जाना चाहते हैं वहाँ तक आप उसको ले जा सकते हैं। तो एक लंबी सी, जितने पॉइंट तक आप सेलेक्ट करेंगे वहाँ तक की एक लंबी सी लाइन बन जाएगी, एक कर्सर बन जाएगा जो ब्लिंक करेगा, तो वो आपको दिख जाएगा विजुअली और जैसे ही आप टाइप करेंगे तो वो सारी लाइन्स एक साथ एडिट होने चालू हो जाएगी। तो ये एक बहुत पुराना तरीका है जिससे काफ़ी लोग आ, मतलब यूज़ करते हैं और काफ़ी एक्सपीरियंस्ड लोग यूज़ करते हैं। नॉर्मली देखा है मैंने। और जैसा कि अभी मैंने बताया था आपको, स्ट्रक्चर में जाके हमने कॉपी किया और कॉपी करने के बाद हमने पहले एक साथ सेट लिखा था जो पाँच छः लाइन हमको ऐड करनी है उसमें। ये हम कन्वर्टर्स लिख रहे हैं अभी हमारे, और थोड़ा आगे लेके थोड़ा इंडेंटेशन इंडेंटेशन प्रॉपर रख के और हम इसको इस तरह से अभी हम गेटर्स लिख रहे हैं क्योंकि हमको इधर सेट करना है सोर्स में, डेस्टिनेशन में सेट करना है, सोर्स से गेट कर रहे हैं, तो वही काम हम यहाँ पे वही काम हम यहाँ पे कर रहे हैं। तो अगेन हम वापस से इनिशियल्स को कैपिटल कर दे रहे हैं। तो इस तरह से हमारे दोनों जो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड्स हैं वो तैयार हो गए। और अभी हमारा जो इन्वेंट्री क्लास है, कुछ नहीं, हमने इसमें simple main main public static void main लिखा है, उसी के अंदर हम इन दोनों मेथड्स को कॉल करवा लेंगे, ट्रांसफॉर्मेशंस को, और शो कर देंगे। तो यही हम करने जा रहे हैं अभी यहाँ पे। आ, तो देखिए एक एक को हम सेट कर रहे हैं। ये बेसिकली हम ए, आ, इसको सेट कर रहे हैं। ये अपना जो इनिशियलाइजेशन है ऑब्जेक्ट इनिशियलाइजेशन है वो कर रहे हैं। तो सोर्स ऑब्जेक्ट में कुछ वैल्यूज़ वगैरह ये तो हमको मैनुअली ही देनी पड़ेगी। तो ये देके और फिर हम ट्रांसफॉर्म कॉल कराएंगे तो ये वैल्यूज़ जो है ये हमारे डेस्टिनेशन मॉडल में भी या डेस्टिनेशन ऑब्जेक्ट में भी पास ऑन हो जाएगी। मतलब एक लेयर से दूसरी लेयर पे पास ऑन हो जाएगी। ठीक है तो हाँ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, तो वह भी करते रहें। बीच बीच में आपको मिलेगा ये टिकर। और हाँ, टारगेट हंड्रेड के हमारा सब टारगेट हंड्रेड के हमारा टारगेट है, जैसा कि आपको पता है। आशा है आप वहाँ तक भी हमके हम हमें लेके जाएंगे। आपको अगर हमारा काम पसंद आ रहा है तो हमारे हमें फीडबैक दें, क्योंकि हमें अच्छा लगता है जब हम कोई हमें फीडबैक देता है। और हाँ, हमें म्यूज़िक को लेके भी फीडबैक मिला था, तो अभी अब से हम आ, केवल अपने इंट्रो में ही म्यूज़िक रखेंगे, इंट्रो और एंड में। बीच में ट्यूटोरियल सेक्शन में हम कोशिश करेंगे कि बहुत ही लाइट म्यूज़िक हो और ज़्यादा लाउड ना हो और विदाउट वोकल्स हो, ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रहे। ठीक है, तो ये हम अब फॉलो करेंगे। जिन जिन ने भी हमें ये फीडबैक दिया था उनको बहुत बहुत धन्यवाद। एटलीस्ट किसी ने तो हमें ये शो करता है कि कोई हमें सुन रहा है। अदरवाइज़ हम बनाते जाएं और कोई इस तरह का फीडबैक ना आए तो वो भी नहीं जमता है। तो ठीक है, thank you for providing that feedback. आगे बढ़ते हैं। तो अभी हमने अपना सोर्स और डेस्टिनेशन दोनों लिख लिया है और साथ ही converter अब हम कॉल करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम converter कॉल कर रहे हैं सिस आउट करके। हाँ, अगर आप आइडिया में नए हैं तो यहाँ पे कुछ शॉर्टकट्स हैं। जैसे आप पी एस वी एम लिख के एंटर करेंगे तो वो पब्लिक स्टैटिक वॉइड मैन यहाँ पे शो हो जाता है। इसी तरह से एस आउट अगर आप लिखेंगे तो एस आउट लिखते ही यहाँ पे जैसा कि एक्लिप्स में होता था, तो एक्लिप्स में अगर आप सिस आउट लिखते थे तो वो शॉर्ट हैंड था सिस आउट, तो उसको वो बड़ा करके system dot out dot print L N कर लेता था। वैसे ही आइडिया में है एस आउट। ठीक है, अभी हमको यहाँ पे टू स्ट्रिंग लिखना पड़ेगा अपनी क्लास में। टू स्ट्रिंग नहीं लिखा हुआ था तो अभी हमको जनरेट करना है, तो हमने वही किया ऑल्ट इंसर्ट, और यहाँ पे टू स्ट्रिंग में हमको सारे मेथड्स चाहिए तो वो हमने यहाँ पे जनरेट कर दिए। अभी टू स्ट्रिंग हमारा जनरेट हो गया है और इसी के साथ कम एफर्ट्स में हमने अपना code जनरेट कर लिया है। और अब हम इसको रन करेंगे तो अगर सब कुछ सही रहता है तो ये हमको If everything is fine then हमको uh, अपने जो कंसोल है वहाँ पे हमको डेस्टिनेशन ऑब्जेक्ट में मिल जाएगा जो वैल्यूज़ हमने सेट की थी। ये पी ये मिल रही है यहाँ पे वैल्यूज़ देखिए अभी सेकंड सेक्शन में आते हैं which is approach two okay approach two क्या है? अप्रोच टू के लिए हम एक छोटा सा डेमो प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं जो कि एक springboot प्रोजेक्ट है और with Maven Maven package manager तो वही हम करने वाले हैं यहाँ पे। डिफ़ॉल्ट जो भी है वही हम ले रहे हैं और जावा 11 ले रहे हैं और इसको भी जनरेट करके देखते हैं अभी। और डिपेंडेंसीज में हम lombok लेंगे और spring normal spring web REST API के लिए spring वेब लेंगे। That's it. और इससे ज़्यादा अभी कुछ नहीं ले रहे हैं हम यहाँ पे। हाँ तो दोस्तों जो Mapstruct है या जो काम अभी हमने मैनुअली किया था, यही काम हम लाइब्रेरी के थ्रू भी कर सकते हैं। तो ऑटोमेशन लाइब्रेरी है, ऑटोमेट करती है जो चीज़ों को, वो Mapstruct है। Mapstruct बेसिकली एक ऐसी लाइब्रेरी है जिसमें आप स्पेसिफिकेशन लिख देते हैं, स्पेसिफिकेशन लिख देते हैं और जब आप बिल्ड रन करते हैं, मेवन बिल्ड होता है या ग्रेडल बिल्ड आपका होता है, उस टाइम पे वो लाइब्रेरी आपकी जो इम्प्लीमेंटेशन क्लास है वो जनरेट करके दे देती है। तो जो मेथड अभी हमने लिखे थे दोनों converter मेथड्स, वो दोनों converter मेथड्स आपको बिल्ड के बाद टारगेट फोल्डर में मिल जाएंगे। Target slash generated source folder रहता है, उसमें आपको जो अपनी इम्प्लीमेंटेशन क्लास है वो वहाँ पे मिल जाती है। तो अभी हम इंपोर्ट करते हैं उसको, अभी हमने डाउनलोड किया डेमो प्रोजेक्ट को और अभी उसको intellij में इंपोर्ट कर रहे हैं। तो वो यहाँ पे हो रहा है और अभी मेवन हमको पैकेज मैनेजर मेवन लेना है, इसके लिए हमने मेवन लिया है, तो मेवन लेके हम आगे बढ़ते हैं। न्यू विंडो लेते हैं। न्यू विंडो लेने के बाद लोड हो रहा है और यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट लोड हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है। हाँ, आज के इस Mapstruct tutorial के लिए स्पेसिफिकली हमने baeldung.com का यूज़ किया है। अगेन baeldung बहुत ही अच्छा Tutorials बनाते हैं, तो मैं baeldung.com का जो Mapstruct वाला ट्यूटोरियल है वो हम फॉलो कर रहे हैं, उसी को हमने ट्राई किया था। तो हम देखेंगे कि जो डिपेंड जो भी उनने बोला था डिपेंडेंसी वगैरह वो यहाँ पे कैसे वर्क करती है या कुछ इश्यू आता है तो क्या इश्यू आता है, वो सब हम देखने वाले हैं।
ठीक है, तो अभी हमने मेवन इसका जो प्रोसेसर है Mapstruct प्रोसेसर वो भी हम ऐड करेंगे। अभी फ़िलहाल हम Mapstruct की जो लिब है उसकी डिपेंडेंसी यहाँ पे ऐड कर रहे हैं। वर्जन आप मेवन की जो साइट है वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। जब आप कर रहे होंगे तब जो लेटेस्ट वर्जन हो वो आप देख के यूज़ कर सकते हैं आपके प्रोजेक्ट के हिसाब से, आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। ठीक है, तो वो हमने कर लिया, मेवन ले लिया, मेवन डिपेंडेंसी अभी हम ऐड करने जा रहे हैं। और मेवन डिपेंडेंसी ऐड होने के बाद अभी हम डिपेंडेंसी को हम लोग मैनुअली ऐड करते हैं ता, ताकि जैसा कि कहा जाता है, हमारे आ, पुराने लोग भी कह गए हैं, विजडम है कि हमें जो चीज़ हम हाथ से लिखते हैं ना वो हमें दिमाग में हमारे अच्छे से स्टोर हो जाता है। तो वही कॉन्सेप्ट हम आज भी रखते हैं। तो हम कोशिश यही करते हैं कि एटलीस्ट ये जो कॉन्फ़िगरेशंस हैं, ये जो चीज़ें हैं आर्टिफैक्ट, ये आ, किस तरह से कहाँ पे हमने ऐड की थी, वो अगर हम हाथ से code करेंगे, टाइप करेंगे तो वो हमको रहेगा, मतलब एक हल्का सा भी अगर याद रहेगा तो दैट इज़ इनफ कि मतलब हम बाकी काम हमारा आईडी खुद ही कर लेगा। ठीक है, वही बात है। तो इसीलिए हम हैंड code करते हैं, हैंड code करना ज़्यादा पसंद करते हैं। हम इधर से लेफ़्ट से कॉपी करके राइट में पेस्ट कर सकते थे, but I prefer doing it by hand. तो वही हम कर रहे हैं यहाँ पे। अभी ये एनोटेशन प्रोसेसर्स हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पाथ में, एनोटेशन प्रोसेसर हमको पाथ में ऐड करना पड़ेगा। तो वो ये plugins के अंदर हम इसका Maven code generator plugin add कर रहे हैं और उसका पाथ वगैरह हम बता रहे हैं। ठीक है, आ, तो वही हो रहा है। और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और Mapstruct प्रोसेसर अभी ऐड किया हमने, पाथ में group ID Mapstruct and Mapstruct processor हमने यहाँ पे ऐड कर लिया और उसका वर्जन वगैरह जो भी हमने वही यूज़ किया है जो ट्यूटोरियल में है, बट आप देख सकते हैं जो आप ऊपर डिपेंडेंसी दे रहे हैं उसी के कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पे आपको पाथ का भी वर्जन देना होगा। ठीक है, ये हो गया है। ये करने के बाद हाँ, जब भी हम pom.xml या gradle dot build इन फाइल्स में अपडेट करते हैं तो इनको अपडेट करने के बाद हमको मेवन रेपोजिटरी अपडेट करना पड़ता है ताकि जो भी नए चेंजेस आए हैं अब वो हमारे लोकल M2 में वो डिपेंडेंसीज डाउनलोड हो जाए और लोकल M2 में उसकी कॉपी बन जाए, ताकि हम जब प्रोजेक्ट रन करें तो वो वहाँ से रन कर पाए। ठीक है, ये ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों दोनों मोड्स में होता है। तो ये एक सेपरेट टॉपिक है, इसको हम और कभी कवर करेंगे।
तो अभी हम देख पा रहे हैं हमको कुछ एरर आ रही है। ओके, एरर हमको आ रही है, कुछ वर्जन्स की ही प्रॉब्लम है। तो हम क्या करेंगे, हाँ अरे प्रॉब्लम ये है कि देखिए जावा जो है, जावा का वर्जन हमने 11 ले लिया है <laughs> लेकिन हमने लोकल जब चेक किया, एक्चुअली द प्रॉब ये प्रॉब्लम इस वजह से है कि मल्टीपल कंप्यूटर्स जब यूज़ करते हैं हम लोग तो आ, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं था कि यहाँ पे कौन सा जावा का वर्जन है मेरे लोकल में, तो इसीलिए ये हुआ है। तो मैं उसको करेक्ट करता हूँ। यहाँ पे मेरे अभी मेरे इस सिस्टम में, मैक सिस्टम में जावा 8 ही है, तो मुझे यहाँ पे जावा वर्जन भी जावा 1.8 करना पड़ेगा और spring का वर्जन भी मैं 2.5.0 कर रहा हूँ। जो जो भी कंपेटेबल है, जो एरर्स है, इश्यूज़ है, वो हम इस तरह से रिजॉल्व कर सकते हैं। तो वही मैं देख रहा हूँ ट्राई करके। और इसके साथ अभी हम नई क्लास लिखेंगे, कार डॉम सेम। यहाँ पे हम दो क्लासेस बनाएंगे, कार डॉम और कार DTO. कार डॉम में हम सेम प्रॉपर्टीज़ जो वहाँ हमने की थी, यहाँ पे हम column editing करके भी एक साथ जनरेट कर सकते हैं। चार पांच जो भी हमारे फील्ड्स हैं वो यहाँ पे हम ऐड कर लेंगे। जैसा आप देख पा रहे हैं कितना मैजिकल है ये कि जब आप एक साथ इतनी सारी लाइंस एडिट कर पाते हैं। बट हाँ, ये वैल्यूज़ मतलब वेरिएबल नेम्स तो सेपरेट ही रखना है, तो ये तो अपने को one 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 by one जाके ही करना पड़ेगा। बट अगर अपने पास एक्सेल शीट वगैरह कहीं पे कॉलम फॉर्म में अगर अपने पास वेरिएबल नेम्स हैं तो वो भी हम वहाँ से कॉपी करके सीधे यहाँ पे इतनी लाइन सेलेक्ट करके पेस्ट कर सक कर देंगे। तो ये ये ऐसे भी बहुत इजीली हो जाता है। और नॉर्मली ऐसा होता भी है कि जो हमको रिक्वायरमेंट्स मिलती है या जो रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट्स वगैरह मिलती है तो वो एक्सेल शीट में ही मिलती है, ठीक है। तो उन एक्सेल शीट शीट शीट्स से हम सीधे यहाँ पे पेस्ट मार के काम चला सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम कार का ही यूज़ केस ले रहे हैं, तो हमने सिंपल आईडी, ब्रांड, टाइप और इज़ ऑटोमेट इज़ ऑटोमेटिक या इस तरह का एक फ्लैग लिया है और प्राइस लिए, चार पांच फील्ड्स हमने लिए हैं। इनके अलावा एड डेटा एनोटेशन हमने लिया है और एड टू स्ट्रिंग, हाँ lombok में जो ये एड टू स्ट्रिंग है, एड बिल्डर है, ये सारी जो चीज़ें हैं ये बड़े बड़े मतलब काफ़ी लेंदी लेंदी जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको भी इसने सिंपल एनोटेशंस में रिड्यूस कर दिया है, इसीलिए I love Lombok.
प्रोजेक्ट lombok बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। You should use this Lombok in your library कि अपनी जो बॉयलर प्लेट code होती है उसको बहुत हद तक ये कम कर देता है। अब जैसे ये एड बिल्डर लिखा है, अगर आप खुद से बिल्डर पैटर्न इंप्लीमेंट करने जाएंगे तो आपको कई सारी चीज़ें करनी पड़ेगी, ठीक है। सबसे पहले तो आपको एक अपना जो कार्डोम है ये बनाएंगे, इसके अंदर एक इनर क्लास बनानी पड़ेगी जिसमें कि सारे एलिमेंट्स हैं, जो भी सारे एट्रीब्यूट्स हैं उन सबको उस इनर क्लास में हमको एक एक को <laughs> इनिशियलाइज करना पड़ता, उसकी वैल्यूज़ वहाँ पे देनी पड़ती, ठीक है। और फिर उसके बाद अंत में हमको बिल्ड करके मेथड लिखना पड़ता जो कि उसको एक्चुअल में इसके प्राइवेट कंस्ट्रक्टर को कॉल करता और एक्चुअल ऑब्जेक्ट हमको बना के देता। तो ये सारा काम इसने सिंपल सी एक annotation at the rate builder में जोड़ दिया, ठीक है। तो वो हमने वहाँ पे ट्राई करी थी। अभी हाँ, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आ गई है, ये मैपर है, एट मैपर। ये Mapstruct जो लाइब्रेरी हमने ऐड की थी उसका है पार्ट, ठीक है। यहाँ पे एट मैपर हम लिखते हैं, एट मैपर लिख के और ये ये इंटरफेस हमने बनाता है, हम बना रहे हैं। इस इंटरफेस में हम दोनों मेथड्स जो हमारे थे, जो कार्डोम को DTO में और DTO को डॉम में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। टू एंड फ्रो दोनों काम करेगा, दोनों लेयर का पे ये कन्वर्जन का काम करेगा, ट्रांसफॉर्मेशन का काम करेगा, ठीक है। ये सिंपल हम बेसिक एग्जांपल ले रहे हैं जहाँ पे हमको किसी तरह का कोई आ, नाम चेंज वगैरह, नाम का चेंज या टाइप का चेंज ऐसा कुछ भी नहीं करना है। सिंपल इधर जो वैल्यूज़ हैं वही सेम नाम से हमको सोर्स में भी मिल रहा है, डेस्टिनेशन में भी मिल रहा है, तो सेम चीज़ हमको दोनों जगह मिल रही है, तो हम सिंपल मैपिंग कर रहे हैं यहाँ पे। आप चाहें तो जो ट्यूटोरियल हम बता रहे हैं baeldung डॉट कॉम, उसमें सारे चीज़ें उसने शो की है कि हम एनोटेशन के थ्रू ये कैसे कर पाएंगे कि अगर अगर मान लो सोर्स में नाम अलग है टारगेट में अलग है तो एनो, सिंपल एनोटेशंस हैं, उनके थ्रू काफ़ी इजीली आप वो मैपिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी हम pom dot X M L में वर्जन चेंज कर रहे हैं, 1.8 किया हमने, रन करके देखा तो वो इशू आया था, वो एरर आई थी, तो हमने उसको भी करेक्ट किया है, ठीक है। अभी हमने कार्डोम लिया है और डॉम में गेटर एड डेटा ऐड किया है, टू स्ट्रिंग भी ऐड किया है और बिल्डर ऐड किया है। बट हाँ, अगर हम बिल्डर यूज़ करते हैं तो एक बात आपको याद रखनी होगी, क्योंकि बिल्डर पैटर्न के अंदर जो जो कंस्ट्रक्टर होता है या जो कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो बिल्डर करेगा, बिल्डर इनर क्लास है वो करेगी, वो आपका वो क्लास खुद नहीं करेगी, तो आप उसका ऑब्जेक्ट न्यू करके नहीं बना सकते, ठीक है ना। और कई बार क्या होता है कि ये जो लाइब्रेरीज वगैरह होती है, ये एक्सपेक्ट करती है न्यू करके ऑब्जेक्ट बनाया जाए, वो ये ये लोग एक्सपेक्ट करते हैं। तो अगर वैसा केस है तो हम बिल्डर पैटर्न हम यूज़ नहीं कर सकते वहाँ पे, ठीक है। तो हमको बिल्डर एट बिल्डर एनोटेशन वहाँ से हटाना पड़ेगा। तो अभी हम सिंपली बिल्ड करते हैं। अभी देखिए देखिए आप यहाँ पे जब हमने M V N clean install run किया तो रन होने के बाद ये हमारी क्लास जनरेट हुई है, लेकिन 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 यहाँ पे क्लास तो जनरेट हुई है, बट एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये हुआ है कि जो हमारा I M P L class आई है उसमें सेटर गेटर्स शो नहीं हो रहे हैं। ओके, सेटर गेटर्स शो नहीं हो रहे, देखते हैं क्या इशू है। अभी हम फिर से उसको रन करके देखते हैं। सेटर गेटर्स मतलब आप समझ रहे हैं ना, जो जो हमने सेटर गेटर्स पहले वाले अप्रोच में जैसे लिखे थे कन्वर्टर्स के लिए कि source dot set blah blah to destination dot get blah blah, तो वो जो काम है, जो एट्रीब्यूट का नाम है, वो वो मैपिंग यहाँ पे आनी चाहिए थी, वो नहीं आई है। तो वो हम देखेंगे। जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ना स्क्रीन पे, ये बता रखा है सिंपल सोर्स डेस्टिनेशन conversion या जो भी है, ये मैपर इसने बताया। तो I M P L mapper के अंदर वो ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शंस जो हमने इंटरफेस में दिए थे वो ये जनरेट करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन कर नहीं पा रहा है। अभी देखते हैं क्या करते हैं। मुझे लगता है शायद ऐड डेटा एनोटेशन लिया है तो वो उसकी वजह से प्रॉब्लम हो रहा होगा। देखते हैं गेटर डाल के या सेटर डाल के भी देखते हैं, गेटर सेटर से कुछ होता है तो। अभी हम गेटर सेटर डाल के फिर से इसको रन करेंगे, रीबिल्ड करेंगे और yes it's building now. Let's see कि जो हमारा फाइनल I M P L class है, हाँ I M P L class आपका मैंने पहले भी बताया था टारगेट में जनरेटेड सोर्स करके होगा, उसमें बनेगा। अरे लेकिन अभी तक इसमें नहीं आया है। ठीक है, हम एक काम करते हैं, अभी फ़िलहाल के लिए हम lombok की जो डिपेंडेंसी या जो lombok का code है वो हम हटा देते हैं, उसकी जगह हम एक बार के लिए पोजो, सिंपल पोजो ही रखते हैं with all the boiler boilerplate code, both things to string और whatever getter setters and to strings, वो हम लोग ऐड कर लेते हैं मैनुअली, और दोनों में DTO और उसमें दोनों में करके फिर से बिल्ड करते हैं। अभी हाँ, अभी ये code यहाँ से भी हमको हटाना पड़ेगा। कंट्रोल वाई है विंडोज़ में, आप जो करंट लाइन है उसको डिलीट करने के लिए, और मैक में ये कमांड प्लस बैक स्पेस है। कमांड एंड बैक बटन आप दबाएंगे तो करंट लाइन डिलीट होती है मैक में। तो सेम वैसे ही कंट्रोल वाई है विंडोज़ में, तो वो करके हम कर सकते हैं। अभी हम M V N clean install कर रहे हैं वापस। तो आइडियली फिंगर्स क्रॉस्ड हमारा ये जनरेट हो जाना चाहिए, गेटर सेटर्स प्रॉपरली जनरेट होने चाहिए। तो हम देखते हैं क्या होता है। ओके, नहीं, हम फिर से उसको रन करेंगे क्योंकि ये होना चाहिए आइडियली। ये दोनों जगह प्रॉपरली सेम पोजोज हैं, खाली उनका नाम अलग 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 है, एक DTO है एक डॉम है, तो आइडियली ये जनरेट होना चाहिए प्रॉपरली। ये आ, इस बार जनरेट होनी चाहिए हमारी जो कार मैपर IMPL है वो। अभी देखते हैं कार मैपर IMPL खोल के जनरेटेड क्लास में under generated target generated annotation और उसके अंदर जो पैकेज है वो, यस मैं इसी की बात कर रहा था। अगर सब प्रॉपर रहता है, अगर एवरीथिंग इज़ फाइन और हमारा जो मैपर है वो चला है, mapper gen code code generator चला है, तो हमको इस तरह से जैसा आप देख पा रहे हैं दोनों मेथड्स में हमको सेटर गेटर्स मिले हुए हैं, मतलब सेटर सेटर की कॉल्स यहाँ पे मिल जाएगी अगर अगर ये सही से एग्जीक्यूट हुआ है code तो ठीक है। तो वो यहाँ पे हो गया है और वो ऐड होने के बाद अभी हम सिंपली इसको टेस्ट करेंगे। हम हम मेन नहीं लिखेंगे इस बार, एक simple J unit test case हमने प्रीवियस प्रोजेक्ट से उठाया था और उसी को हम यहाँ पे अपडेट कर रहे हैं। अभी हमने इसको टेस्ट क्लास थी तो हमने इसको सिंपली वहाँ ट्यूटोरियल से ही कॉपी कर लिया है, कॉपी पेस्ट कर लिया है। अभी देखते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या चेंजेस करते हैं, तो वो अपने हिसाब से हम इसको मॉडिफाई कर लेते हैं। जैसे कि एक चीज़ है, लाइन नंबर 12 13 में आप देख पा रहे हैं कार मैपर का ऑब्जेक्ट हमको बनाना पड़ा है। ये हमको इसी तरह से मैपर डॉट गेट मैपर के थ्रू बनाना पड़ेगा। इसमें हमको हमने I M P L dot class pass की है, ठीक है। आ, हमसे कुछ हुआ है, कुछ प्रॉब्लम्स है, वो हम आपको जब एक्चुअल में इसको एग्जीक्यूट करेंगे तब हम इश्यूज बताएंगे आपको कि क्या प्रॉब्लम है, कैसे आता है। वो हम जान करके, मतलब जानबूझ के यहाँ पे हम वो छोड़ रहे हैं प्रॉब्लम, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। आ, अभी हम अपना डॉम बनाते हैं, डॉम और डीओ जो भी हमको बनाना है वो बनाते हैं। और हाँ, code रिफैक्टर के लिए आ, सिंपल सा शॉर्टकट है, आ, Code रिफैक्टर का शॉर्टकट है शिफ्ट और F6। आप वेरिएबल, जिस वेरिएबल को अपडेट करना है उस वेरिएबल के ऊपर जाइए, कर्सर को बीच में रखिए और शिफ्ट F6 दबाइए, और शिफ्ट F6 करते ही हमारा रिफैक्टर के लिए वो सेलेक्ट हो जाएगा। तो जहाँ जहाँ पे उसके रेफरेंसेस हैं वो सारे आपको इस तरह से दिखने लगेंगे जैसे यहाँ पे दिख रहे हैं, और हम उसको रीनेम कर सकते हैं। रिफैक्टर मतलब मेनली रीनेम, रीनेमिंग के लिए ये शिफ्ट F6 के थ्रू हम कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम दोनों जगह सोर्स और डेस्टिनेशन की जगह हमारा जो कॉरस्पॉन्डिंग सोर्स है, जैसे कि इस मेथड में कार डॉम जो है वो हमारा डेस्टिनेशन है और कार DTO जो है वो हमारा कार DTO जो है वो हमारा सोर्स है, ठीक है। तो वो यहाँ पे हम कर रहे हैं, सॉरी उल्टा बोल गया मैं, कार DTO जो है वो हमारा डेस्टिनेशन है और कार डॉम जो है वो हमारा सोर्स है। तो वही मोर और लेस हम इन प्रॉपर्टीज़ को यहाँ पे सेट करेंगे और ये टेस्टिंग के लिए सेट करेंगे। और लाइन नंबर लाइन नंबर 26 में हम एक्चुअल में उसको मैपर का जो कन्वर्ट मेथड है उसको हम कॉल करेंगे, ठीक है। जो सोर्स टू डेस्टिनेशन, यहाँ पे सोर्स टू हमारे केस में हमने वो उसका नाम ट्रांसफॉर्म है वो यहाँ पे ऐड कर लेंगे जब उस लाइन पे हम पहुँचेंगे तो, ठीक है। अभी जैसा आप जो मैं पहले आपको बता रहा था वो अभी आप देख पा रहे हैं, मैं कर रहा हूँ वहाँ पे लाइन नंबर सिक्सटीन सेवनटीन एटीन में हम लोग सिंपली नेम और डिस्क्रिप्शन की जगह हम ब्रांड नेम और ऑटोमेटिक या मैनुअल वाला जो प्रॉपर्टी थी उसको, उस एट्रीब्यूट को यहाँ पे यूज़ कर लेंगे, ठीक है। तो सेट नेम में हम सेट नेम की जगह सेट ब्रांड नेम कर देते हैं, तो वही आ, कर कर लेते हैं। तो वही मैं कर रहा हूँ यहाँ पे। और फिर मैपर, चलिए मैपर को भी कार मैपर कर लेते हैं। तो अरे हुआ क्यों नहीं? <laughs> अच्छा ठीक है, इसको सेलेक्ट करके हम इस तरह से करेंगे तो जहाँ जहाँ पे इसके वैल्यूज़ है वो अपडेट हुई है, देखिएगा आप, ठीक है। अभी दोनों दोनों मेथड्स इसने दिखा दिए हैं, जो भी हमको चाहिए वो हम आइडिया के जो कॉन्टेक्चुअल सजेशंस होते हैं उनके उनमें वो आ जाएगा अपना, तो वो हम यूज़ कर सकेंगे जैसा अभी शो हो रहा है ये पॉपअप में, ठीक है। तो इस तरह से हमने अपना दोनों ट्रांसफॉर्मेशन मेथड्स थे उनको अपडेट कर लिया है और वैल्यूज़ वगैरह सेट कर लिए। तो हाँ, अब हम बात करेंगे एरर एंड रिजोल्यूशंस की। तो मित्रों अब हम पहले बेसिकली ये सेट कर लेते हैं। तो सेट करने में वही है, डॉट सेट ब्रांड, दो तीन वैल्यूज़ हम सेट करेंगे, सारी नहीं करेंगे। तो कार, मेरी फेवरेट कार या मेरा फेवरेट ब्रांड है वो टोयोटा है, तो वही कुछ डिटेल्स मैंने वहाँ पे डाल दिए, टोयोटा हाइब्रिड एंड ऑटोमेटिक या मैनुअल, वो सब हमने डाल दिया ऊपर प्रेफरेंस। और दूसरा या BMW हम कह सकते हैं <laughs> तो BMW डाल दिए और उसी की वैल्यूज़ भी यहाँ पे सेट कर लिए। तो वही गेटर सेटर्स हम यहाँ पे डाल के पास ऑन कर रहे हैं। ये जो असर्शंस है, सिंपली असर्शंस में हम सिंपल वो वैल्यूज़ देख रहे हैं जो हम ऊपर दे रहे हैं, वो सेम वैल्यूज़ हमको असर्ट इक्वल्स में आ, मिलनी चाहिए, एक्सपेक्टेड और एक्चुअल्स में दोनों में वो वैल्यूज़ सेम होनी चाहिए, यही हम असर्शंस लिख रहे हैं। ठीक है, तो ये असर्शंस हमने लिखी और इसी के साथ डिस्क्रिप्शन की जगह पे हम इज़ ऑटोमेटिक डाल देते हैं, गेट ऑटोमेटिक, हाँ डेस्टिनेशन जो अभी चेंज हुआ है उसका वो, और सोर्स, सोर्स की जगह हम कह देंगे कार डॉम और डेस्टिनेशन की जगह कार DTO कर दिया था हमने। तो एक्सपेक्टेड एंड ओके, अभी सब सही है। तो अब टेस्ट केसेस रन करते हैं। तो आइडियली सब कुछ सही है तो टेस्ट केस रन होना चाहिए। देखते हैं क्या एरर आती है या क्या इशू आता है। बहुत ओके, ये हमने लास्ट टाइम भी एक इसको कवर किया था, अगर आप लोगों ने देखा होगा हमारा प्रीवियस वीडियो, नहीं देखा होगा आप आई बटन क्लिक करके देख सकते हैं। कुछ टूल्स हैं जो हमने, कुछ plugins हैं जो हमने आइडिया के, intellij आइडिया के कुछ plugins हैं जो बहुत यूज़फुल plugins हैं। उसमें एक की मैपर भी है, तो वो जो की मैपर प्लगइन है वो आ, हर एक शॉर्टकट की जब हम प्रेस करते हैं तो वो बताता है कि हमने कब हमने शॉर्टकट की यूज़ किया और कब नेविगेट करके किया। तो जब भी, भी हम नेविगेट करते हैं तो वो बता देता है कि इसकी जगह आप ये शॉर्टकट यूज़ कर सकते थे अगर आपने माउस का यूज़ किया है तो। काफ़ी अच्छा प्लगइन है वो। अभी हमको यहाँ पे एरर आई है। अच्छा, एरर क्या आई है? एरर आई है, अगर आप एरर पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि यार कुछ बीन इनिशियलाइजेशन का प्रॉब्लम आया है और हमारा जो मेन बीन है वो बना नहीं है, कार मैपर IMPL नहीं बना है। ओके, कार मैपर IMPL क्यों नहीं बना है देखते हैं उसको। जो हमारा टेस्ट कॉन्टेक्स्ट है उसमें वो बनना चाहिए था और वो नहीं बना है। ठीक है, तो spring में अगर आपने देखा होगा springboot में इसी तरह की ज़्यादातर इश्यूज आते हैं। अगर कुछ भी छोटा सा भी अगर जो डिपेंडेंसीज है, जैसे आपका बीन है या आपका बीन इनिशियलाइज नहीं हुआ है, बना नहीं है प्रॉपरली, कहीं पे कुछ उसका एट्रीब्यूट की कुछ वैल्यू वगैरह सेट नहीं हुई है प्रॉपरली, कुछ कॉन्फ़िगरेशन में कुछ छूट गया है, तो वो इसी तरह का सीधा सा एक एक्सेप्शन हमको spring ला के देता है कि भैया आपका जो ये डिपेंडेंसी है या जो आपका ये बीन है ये नहीं बना है। ठीक है, तो शुद्ध <laughs> भाषा में ये हमको बता के बोल देता है। तो वो इसने बोल दिया कि भैया कार I am P L जो है वो नहीं बना है, उसको देखो क्यों नहीं बना है। तो अब हम देखेंगे कि वो क्यों नहीं बना है। ठीक है, और हाँ, कई बार आपने देखा होगा कि आ, हमको श्योर फायर प्लगइन की एरर आती है। Sure sure fire most of the cases जब हम टेस्ट के टेस्ट रन करते हैं तो उसमें ये श्योर फायर प्लगइन की एरर आती है। चलिए, तो हाँ, अभी मैं आपको बताता हूँ रिजोल्यूशन ये था, एरर जो थी वो हम मैंने आपको बताई थी कार मैपर I am P L जो था वो यहाँ पे नहीं बन रहा था। तो जैसा कि मैंने प्रीवियस सेक्शन में बताया था, यहाँ पे कार मैपर I am P L नहीं कार मैपर आएगा, कार मैपर डॉट क्लास आएगा। इसके दो रीज़न है, ठीक है, दो रीज़न है। पहला तो ये कि लिब वाले ने इतना ट्रांसपेरेंसी रखने की कोशिश की है कि अगर हम इंटरफेस दे रहे हैं तो वो इंटरफेस ही हमको यहाँ पे उसी को हमको लाइन नंबर थर्टीन में डॉट क्लास में भी अपनी जो इंटरफेस था उसी का नाम देना चाहिए। आइडियली ये हमसे जो कार I am P L है वो हमको शो तो करता है, बट उसको हम डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते, spring उसको इंजेक्ट करेगा और वो कैसे करेगा, वो इंटरफेस के थ्रू ही करेगा। ठीक है, तो वो हमने अभी आपने देख ही लिया। रिजोल्यूशन यही था कि car I M P L dot class की जगह हमको car dot class car mapper dot class ही लिखना पड़ेगा, तो उससे वो डिपेंडेंसी मतलब वो बीन हमारा प्रॉपरली बन जाएगा। ठीक है, तो ये रिजोल्यूशन था। और अब हम, जैसा आपने पहले भी देखा होगा, हमारे जो इसी सेक्शन में आगे जब हमने शुरू किया था तो आ, हम लोग add data, add getter setters उनके थ्रू कुछ जनरेट नहीं कर पा रहे थे। ठीक है, तो अभी ये ट्यूटोरियल में हम और आगे बढ़े तो हमें आइडिया लगता है कि हमको lombok की डिपेंडेंसी सेपरेटली ऐड करनी पड़ेगी। ठीक है, तो वही हम अभी यहाँ पे कर रहे हैं। lombok की बाइंडिंग ऐड करनी पड़ेगी, lombok मैप Mapstruct बाइंडिंग जो कि नए वर्जन के साथ 1.18.16 का जो वर्जन है lombok का, उसके साथ ये Mapstruct डिपेंडेंसीज और ऐड हुई है lombok में, तो वही हमने यहाँ पे ऐड की है। और इसके साथ ही कुछ पाथ्स और ऐड किए हैं, दो पाथ और ऐड करने की बताया है इनने और baeldung भाई साहब ने, तो वही हमने यहाँ पे ऐड किया है। lombok की भी डिपेंडेंसी सेम ही रखते हैं अभी के लिए क्योंकि ट्यूटोरियल फॉलो कर रहे हैं तो। और Mapstruct प्रोसेसर ये पहले से ही था हमारे पास, तो दो पाथ अभी हमने ऐड किए, एक lombok का और दूसरा lombok Mapstruct बाइंडिंग का। ठीक है, मतलब ये हम बता रहे हैं इसको कि जब आप प्रोसेस करोगे Mapstruct तो आपको तो तुम भैया पहले ये देख लेना पोजो जनरेट हुई है नहीं हुई है। मतलब आप एक तरह से ये गाइड कर रहे हैं spring को कि जब भी मेवन बिल्ड होगा तो आपको जो प्रोजेक्ट बनाना है या जो जनरेट करना है code वो किस ऑर्डर में करना है। हम इस यहाँ बोल रहे हैं कि भैया पहले आप lombok के पास जाना और lombok को बोलना कि पोजो जनरेट करके दो, और lombok ने जब पोजो जनरेट करके दे दिया तो उसके उस जनरेटेड पोजो को हमको कंसिडर करना है और उसके ऊपर हमको Mapstruct बनाना है। ठीक है, Mapstruct की जो इंटरफेस था वो लगा के और हमको फाइनल हमारा जो एब्स्ट्रैक्ट क्लास या जो इंटरफेस हमने लिखा है उसकी इम्प्लीमेंटेशन हमको जनरेट करनी है। ये आपका Mapstruct लाइब्रेरी इस तरह से उसको प्रोसेस करेगा। ठीक है, तो यही डिपेंडेंसी, दो डिपेंडेंसीज है जो हम पाथ में ऐड कर रहे हैं यहाँ पे अभी। एक तो lombok की सपोर्ट ऐड किया है, कैसे ऐड किया है तो उसके लिए हमने पाथ्स में ऐड किया है lombok आर्टिफैक्ट, और दूसरा पाथ्स में ऐड किया lombok Mapstruct बाइंडिंग। सो ये दोनों जब दे देंगे तो ये दोनों देने के बाद वर्जन वगैरह हम सेम ही रख रहे हैं जैसा मैं पहले भी बोला हूँ। तो ये दोनों रखने के बाद हम फिर से, क्योंकि हमने मेवन पॉम अपडेट किया है तो पॉम या ग्रेडल अपडेट के बाद हमें हर बार क्या करना पड़ता है, मेवन प्रोजेक्ट को अपडेट करना पड़ता है, रीलोड करना पड़ता है, ताकि हमारा जो लोकल are to है वो सही कर, सही डिपेंडेंसीज को नेट से डाउनलोड करके रख ले भैया, और फिर वहीं से लोकल are to से हम आगे हमारा काम चलेगा आगे का सारा। तो अभी हम चलते हैं, अभी हमारी सारी डिपेंडेंसीज वगैरह are to में आके बैठ गई है लोकली। अब हम जाते हैं डॉम के अंदर, जहाँ पे हमने गेटर सेटर लिखे थे दोनों DOMS में। डॉम और DTO दोनों क्लासेस खोल के जो गेटर सेटर लिखे थे उनको हटाएंगे एक एक करके। तो चलिए हटाते हैं। <laughs> तो यहाँ पे हम आए हैं और अभी एड टू स्ट्रिंग हम रखेंगे, और नीचे का जो पूरा बॉयलर प्लेट code कहते हैं इसको, गेटर सेटर्स और आ, ये सारा जो code है ये बॉयलर प्लेट है कि रीडेबिलिटी कम होती है इससे, तो वो हम यहाँ पे हटा देंगे। अभी वो हटा दिया हमने, और इसको हटाने के बाद ऊपर गेटर सेटर एनोटेशन भी ऐड कर लेंगे। ट्राई करते हैं ऐड करके, डेटा भी रखते हैं और गेटर सेटर भी रखते हैं। वैसे आइडियली डेटा रखने पे हो जाता है काम, बट ठीक है, इस ट्यूटोरियल में पीछे भी हम देख चुके हैं <laughs> कि नहीं हो रहा था, तो रख लेते हैं, अभी दोनों रख लेते हैं, आगे हटा लेंगे वापस। ठीक है, तो अभी हम कार डॉम में भी सेम अपडेट कर लेंगे। कार डॉम में भी जाके अपना गेटर सेटर्स एनोटेशन ऐड किया और नीचे पाताल में गए और सारे फंक्शंस <laughs> सारा बॉयलर प्लेट code को खटाक हटा दिया है। ठोको ताली। <laughs> और अब ताली ठोकते हैं, मैं M V N clean install करते हैं और ये M V N clean install हो रहा है, ठीक है। बिल्ड हो रहा है हमारा और बिल्ड हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, बिल्ड हो रहा है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ जब तक बिल्ड हो रहा है तब तक मैं आपको और बता दूं कि आ, मेरा पर्सनल फेवरेट इस चीज़ के लिए है, आ, मैं column editing को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ बजाय इसके Mapstruct के। आ, जब तक कि मेरे को डेटा टाइप चेंज नहीं करना पड़े तब तक, जहाँ पे मेरा सोर्स और डेस्टिनेशन का डेटा टाइप अलग है और वहाँ पे मुझे ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन करनी पड़ रही है, मतलब ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब जहाँ पे मुझे जो मेरा सेटिंग है at the time of setting to destination, वहाँ पे मुझे ज़्यादा code code के साथ जगल करना पड़ रहा है, तो मैं Mapstruct को प्रेफर करूँगा, ठीक है। और अगर इतना ज़्यादा नहीं है और इस तरह की क्लास है जैसी ये सामने दिख रही है, इस तरह की क्लास है चार पांच फील्ड के साथ, तो मैं आ, तो मैं उस केस में अपना सिंपल इसका यूज़ कर लूँगा, ठीक है, column editing का यूज़ करता हूँ, ठीक है। बीस पच्चीस अगर एट्रीब्यूट्स हैं तब तक हम आ, ये कर सकते हैं। अगर ज़्यादा बड़ी मॉडल क्लासेस है तो Mapstruct ही ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है। और इसका एक अल्टरनेट और है, Mapstruct की बजाय हम बीन यूटिल्स का भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन बीन यूटिल्स फिर रिफ्लेक्शन का ओवरहेड उसमें आता है, तो और उसमें फिर टेस्टिंग में भी काफ़ी सारी दिक्कत दिक्कतें आती है, तो इसलिए बेटर यही है कि हम Mapstruct यूज़ कर लें। बट अगेन Mapstruct में जैसा कि आप देख सकते हैं अभी हमने lombok सपोर्ट ऐड कर लिया है और सारे जो सेटर गेटर्स हैं दोनों कन्वर्टर्स में, दोनों ट्रांसफॉर्मर्स में, दोनों ट्रांसफॉर्म मेथड्स में वो यहाँ पे जनरेट हुए हैं प्रॉपरली। और इसी के साथ हम आ पहुँचे हैं इस सेशन के अंत की तरफ। बट हाँ, मैं जो बात कर रहा था वो यही थी कि आ, हम इसको और आगे भी फॉलो कर सकते हैं, और भी Mapstruct सिर्फ इतना ही नहीं है, Mapstruct में बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे कि अगर आप, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपका एक तरफ है, मतलब आप जैसा एक कॉमन एग्जांपल मैंने देखा है कई सारे प्रोजेक्ट्स में, तो यूआई साइड में डेट फील्ड को भी हम लोग स्ट्रिंग की तरह से ही लेते हैं, और जबकि डेटा साइड में यानी कि परसिस्टेंट लेयर में हम उनको टाइम स्टैम्प या डेट इन फॉर्मेट्स में उनको स्टोर करते हैं। तो इस तरह के जो कन्वर्जन्स हैं, जहाँ पे इस तरह के कन्वर्जन्स हैं या या जैसे कि कुछ प्रोसेस करके डेटा को डालना है सेट करते टाइम पे, तो वो सब यूज़ केसेस में आप मैं ये Mapstruct बेस्ट बेट रहता है, मतलब Mapstruct बेस्ट है उस, उन सब केसेस के लिए, ठीक है। और ये आपकी एफिशिएंसी को डेफिनेटली इम्प्रूव करता है, ठीक है। तो अभी हमने ये कर लिया है और ये हमारा दोनों मैं दोनों मॉडल्स हैं। और और हाँ, अगर ये ऑप्टिमाइज इंपोर्ट्स का जो शॉर्टकट है, अगर स्टार आपका ऐड हो जाता है ऑल्ट कंट्रोल ऑल्ट ओ के बाद, तो आप उसको सिंपल वहाँ पे कर्सर ले जाके ऑल्ट एंटर करेंगे तो आ जाएगा। Thanks for watching. Okay, धन्यवाद देखने के लिए, धन्यवाद दोस्तों, और हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, हमारा टारगेट जो है, टारगेट हंड्रेड के सब्स, आपकी सहायता के बिना वो कभी पूरा नहीं हो पाएगा, तो आप हमें सहायता करें, अधिक से अधिक लोगों तक हमारी बात पहुंचाएं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद जो ऑल का बटन है वो ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी सारी नोटिफिकेशंस आपको मिले। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।